Hey, hi everyone. My name is Sumit and I welcome you all to the In Short series जहाँ पे हम लोग देख रहे हैं daily current affairs for UPSC civil service 2025। ठीक है, so let's begin the discussion. आज की डेट है हमारी 25 तारीख, राइट, 25 अगस्त। एंड अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो The Civils Club app को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे जाएंगे आपको यहाँ पे पीडीएफ की जो, अ, पीडीएफ है बेसिकली इस पर्टिकुलर, अ, स्लाइड में यहाँ पे आपको मिल जाएगी और आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए, on this note let us start off with the first जो हम डिस्कस करेंगे जल जीवन मिशन के बारे में। अब जल जीवन मिशन क्या है, तो ये कुछ नहीं है, basically it is about providing the tap water supply. ठीक है, टैप वाटर इसमें, अ, का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, ये लोगों को दिया जाएगा। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है देखिए ये पूछा जा सकता है। ठीक है, तो नोडल मिनिस्ट्री जो इसकी है वो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है, ये ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ठीक है, एंड सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। ठीक है, तो पूछ सकता है सेंट्रल सेक्टर है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड, तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। और न्यूज़ यही है कि अब ये 5 साल कंप्लीट हो गए हैं इसको, ठीक है, तो इसलिए आया है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो जल जीवन मिशन है ना, इसके अंदर देखिए है तो बहुत सारे कंपोनेंट, बट उसमें एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो आता है वुमेन एम्पावरमेंट का। तो कल को ये पूछ सकता है कि क्या जल जीवन मिशन वुमेन एम्पावरमेंट करता है? यस। कैसे? इसमें क्या है ना, पानी समितिज बनती है। ठीक है, पानी समिति is basically for water governance, and उसमें you will find कि इसमें एक क्लॉज है। ठीक है, और वो क्लॉज क्या है कि half mem-, half of the members of the village पानी समिति, जिसको कहते हैं village water and sanitation committee, वो क्या होंगी, वो वुमेन होंगी, they need to be women. तो यहाँ से क्या है, वुमेन एम्पावरमेंट का एंगल भी दिख रहा है। ठीक है, बाकी तो वही सब चीज़ें हैं कि टैप वाटर सप्लाई दिया जाएगा, वाटर क्वालिटी को इन्हेंस किया जाएगा, बॉटम अप प्लानिंग और वही सारी जो अपनी, अ, बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे आपको दिखेगी। ठीक है, अच्छा, मेंस के लिए एक डेटा याद रख लेगा क्या कि 3.3 करोड़ से अब हमारे देश में क्या है 15 करोड़ हाउस होल्ड को टैप वाटर पहुंचाया जा चुका है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगर कभी की अचीवमेंट पूछा जाए तो 15, तो यानी three into five, five times water coverage through the pipe water has increase. ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए let's move on to the next part. ठीक है, and <clears throat> the next is India Poland. देखिए इंडिया पोलैंड क्या है कि अभी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप साइन करी है। ठीक है, तो अभी द प्राइम मिनिस्टर राइट, उन्होंने ऑफिशियल विजिट किया पोलैंड को। ठीक है, and it marked the 70 years of diplomatic tie, तो बस स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप में अपग्रेड कर दिया गया है। ठीक है, तो बस ये चीज़ ध्यान रखिएगा बस, और, और ज़्यादा कुछ इसमें यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बाकी मेन्स के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम के लिए तो इतना ही है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे फिक्स डोज कॉम्बिनेशन के बारे में। Fix dosage combination F D Cs, ये क्या होते हैं? तो देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ है ना, हेल्थ मिनिस्ट्री ने 155 समथिंग एफ डी सीज़ को बैन कर दिया गया है। अब ये एफ डी सीज़ होते क्या हैं समझो, इसमें क्या होता है that they combine two और मोर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। ठीक है, ये जो आपके बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल एक्टिव कंपोनेंट होता है ऑफ द ड्रग, तो ये दो या तीन ए पी आईज को मिलके एक एफ डी सी बना दिया जाता है। एंड आइडिया ये है कि ये किसी और को टारगेट करेगा, कोई और डिजीज़ को, ये किसी और को, ये किसी और को, ये किसी और को। तो एक ही ड्रग ने क्या कर दिया, एक ही ड्रग ने आपके मल्टीपल जो आपके वो होते हैं डिजीजेज, उनको हिट कर दिया, ठीक है। तो ये होता है फिक्स डोसेज कॉम्बिनेशन से, एक ड्रग कहते हैं ना, एक तीर से दो चार निशाने, वही चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। और इनको एक तरीके का कॉकटेल ड्रग्स भी बोला जाता है, cocktail drugs, cocktail right, you must have right, मतलब समझो, ठीक है, मतलब समझो ना, इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट ड्रिंक्स मिला के कॉकटेल बनाया जाता है, ठीक है। You go to the bar and pub, ठीक है, तो वहाँ पे यू मतलब समझो एक इस टाइप का होता है, राइट, एक फेनल होता है ये वो, ठीक है, राइट। तो this is how you can say cocktail बनती है, ठीक है, मतलब समझ लो आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका एडवांटेज हमने देख लिया, टारगेट मल्टीपल डिजीजेस, ठीक है, and it tries to minimise the pill burden, ठीक है। एंड ये एक टर्म आया है that is it also has the pharmacokinetic advantage. अब ये फार्माकोकाइनेटिक एडवांटेज क्या होता है, तो ये बेसिकली होता है ना कि ज़्यादा तेज़ी से अब्जॉर्प्शन ऑफ द ड्रग, ठीक है, right, faster absorption, faster metabolism, faster, मतलब ना ड्रग्स जल्दी जल्दी काम करता है, आप ऐसे कह सकते हो। तो फार्माकोकाइनेटिक एडवांटेज होता है, ठीक है। बाकी इसके साथ केमिकल रिएक्शन भी हो सकता है, शेल्फ लाइफ डिक्रीज हो जाती है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी बढ़ाता है, तो ये भी एक रिस्क होता है, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे देखिए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो competition of commission of India क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, right. Competition commission of India act of 2002 के अंदर आई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या, ये मिनिस्ट्री कौन सी है? बहुत बच्चे ना इसका क्वालिटी लगा, वो लगा देते हैं, आपका मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स लगा देते हैं, ठीक है, उसके बाद आप अलग अलग लगा देते हैं, but answer is ministry of corporate affairs. Please remember इसकी अपील एन क्लैट में है, N C L A T, national company law appellate tribunal. तो अगर आपको जो इसका डिसीजन है वो पसंद नहीं आ रहा है, अपील ओवर हियर। एक बात और ध्यान रखना है, इसके छः मेंबर्स, सिक्स प्लस वन मेंबर होते हैं, छः मेंबर और एक चेयरमैन। एंड अभी न्यूज़ में इसलिए था कि एक जो डील होने वाली है, right, the, the merger of Reliance and Disney, ठीक है, इसको लेके, इसको लेके सीसीआई ने क्या करा है, ऑब्जेक्शन रेज की है, ठीक है। और देखो ये इस बार मेंस 2023 में पूछा गया था भाई, ठीक है, जी एस टू में, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में, तो प्लीज़ रिमेंबर दिस, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे smart lab for clean river के बारे में। तो ये क्या है, इंडिया डेनमार्क ने मिलके, ठीक है, वाराणसी में बनाई है, ठीक है। And the idea is to rejuvenate the Varuna river. अब वरुणा रिवर क्या है, this is the minor tributary of Ganga, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, smart lab for clean river, ठीक है, बस इतना पता होना चाहिए, कहीं पूछ ले कहाँ बनी है क्या बनी है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। ऑल राइट, अच्छा ये बनी किसके अंदर है, एक्चुअली इंडिया डेनमार्क ने ना एक ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप साइन करी थी, ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप, ठीक है, तो उसके अंदर ये बनाई गई है, तो ये भी ध्यान रखना, ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप, ठीक है, तो ये आप यहाँ पे लिख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं गुमती रिवर के बारे में। तो गुमती रिवर कहाँ पे, ये ट्रांस बाउंड्री रिवर है इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में, और इंडियन साइड में त्रिपुरा में है, ये ध्यान रखना, ठीक है। गुमती, ठीक है, जी टी बी, ठीक है, जी टी बी नगर है ना, गुमती त्रिपुरा बांग्लादेश, बस ये ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं टोकनाइजेशन के बारे में। टोकनाइजेशन कुछ नहीं होता, ठीक है। टोकनाइजेशन इज बेसिकली जब आपका जो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड होता है उसकी जो एक्चुअल कार्ड डिटेल्स है उसको मैं छुपा के एक ऑल्टरनेट कोड दे दूँ तो मैं कह देता हूँ टोकनाइजेशन हो गया है। एंड इससे ऑब्वियसली बात है सिक्योरिटी रहेगी, राइट, लीक नहीं होगा वो, एंड उसका मिसयूज़ नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। टोकनाइजेशन आपका हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया।
ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं A one and A two milk category के बारे में। अब ये क्या सीन है, तो सबसे पहले समझो यहाँ पे कैसीन के बारे में। कैसीन क्या होता है ना, कैसीन एक टाइप ऑफ प्रोटीन होता है जो आपको मिल्क में मिलता है। तो पहले तो यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कैसीन क्या, कहाँ मिलता है, कैसे मिलता है। एंड कैसीन के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, ऑलमोस्ट बारह तेरह फॉर्म्स होते हैं। एंड उस तेरह फॉर्म्स में से दो प्राइमरी फॉर्म होते हैं, A one casein, A one beta casein and A two beta casein. ठीक है, अब ए वन जो बीटा कैसीन होता है वो आपको नॉर्दर्न यूरोप की जो कैटल होते हैं, काउ होते हैं, वहाँ मिलता है। ठीक है, जो नॉर्दर्न यूरोप से ओरिजिनेट हो रही है। ठीक है, एंड ए टू जो बीटा कैसीन होते हैं वो सदर्न फ्रांस साइड से मिलता है, फॉर एग्जांपल जर्सी काउ। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। तो A one and A two क्या है, कैसे है, ये चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन, राइट। एंड भाई पीसीएस के लिए अपना the PCS club launch हो चुका है, तो प्लीज़ जाइए सब्सक्राइब करिए। वहाँ पे भी I will be uploading the complete course, ठीक है, जो we and will be starting off with UP PCS, ठीक है, तो जाके वहाँ पे अपने दोस्त को बता सकते हैं आप लोग, ठीक है, कि पीसीएस का हमारा कॉम्प्रिहेंसिवली स्टार्ट हो रहा है। एंड जिसको भी पीडीएफ चाहिए तो ये रहा आपका पीडीएफ के लिए ऐप, और जाके पढ़ सकते हैं। एंड ऑल्सो PSIR ऑप्शनल में अंदर कोई भी गाइडेंस चाहिए तो आई एम गिविंग दैट, ठीक है, कोर्सेज हैं हमारे। ऑल्सो जीएस में ईयर लॉन्ग मेंटरशिप प्रोग्राम भी है हमारा, जहाँ पे I am hand holding you to make notes for mains. अगर आपको उसमें आना है तो यू आर मोस्ट वेलकम. चलिए, this is me Sumit signing off, bye bye.